नमस्कार, एक बार हम फिर स्वागत करते हैं आपका। हम आज बात करने वाले हैं आपके एक बहुत अच्छी टॉपिक पे जिसका नाम है HYPERTEXT and HYPERMEDIA. किसकी बात करने वाले हैं? HYPERTEXT और HYPERMEDIA की। आप लोग इंटरनेट यूज करते हो तो उसमें पिक्चर भी खोलते हो और क्या खोलते हो, रिटर्न गाना भी खोलते हो। खोलते हो कि नहीं खोलते हो? खोलते हो ना। कुछ भी सर्च करना होता है, कोई भी सॉन्ग तो आप लोग सर्च करते हो तो उसमें विकीपीडिया में जाके उसमें लिखित भी मिल जाता है, रिटर्न में भी मिल जाता है, ऑडियो भी मिल जाता है, वीडियो मिलता है। मिलता है कि नहीं मिलता है, वो कैसे मिलता है, सारी बात आप लोगों को हम इसी वीडियो में बताने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप लोग आखिरी तक देखते रहिएगा। मैं ratnakar upadhyay बात कर रहा हूं और आप लोग देख रहे हैं unique online guru चैनल। चलिए कुछ अच्छा सीखते हैं दोस्तों। तो देखिए, हम लोग बात करने वाले HYPERTEXT और HYPERMEDIA की। तो HYPERTEXT क्या होता है, अब सीधी सी बात आप समझ लीजिए कि इसमें आ गया HYPERTEXT, मतलब टेक्स्ट का नाम आ गया। जब इसमें टेक्स्ट का नाम आ गया तो मतलब क्या हो गया हमारा hypertext containing electronic link to another text. एक हम कोई भी लिंक डालते हैं, किसमें डालते हैं? अब कोई भी लिंक आप पिक्चर में तो डालेंगे नहीं, टेक्स्ट में ही डालेंगे। और जब आप टेक्स्ट में कोई लिंक डालेंगे तो क्या होगा कि नेक्स्ट टेक्स्ट खुलेगा। खुलता है कि नहीं खुलता है भाई? खुलता है कि नहीं खुलता है? नेक्स्ट टेक्स्ट खुलता है ना। उसी तरीके से हमारा क्या होता है, HYPERTEXT होता है। एक लिंक हम लोग टेक्स्ट ही डालते हैं और नेक्स्ट भी हमारा टेक्स्ट ही खुलता है। मतलब क्या हुआ, containing hypertext is containing electronic link to another link हम लोग कह सकते हैं। क्लिक HYPERTEXT, ध्यान से हमारी बात समझिए। Click hypertext, it will be take it will be take to you it will be take to you another related materials. मतलब क्या हुआ कि ये क्या करता है कि दूसरा मटेरियल आप लोगों को प्रोवाइड करता है। और उसके बाद हमारा आता है HYPERMEDIA. क्या नाम आता है हमारा? आता है HYPERMEDIA. तो HYPERMEDIA में एक वर्ड का नाम आ रहा है जिसका नाम आ रहा है क्या, मीडिया। अब मीडिया क्या होती है ये आप लोगों को थोड़ा बहुत पता है कि मीडिया हमारी क्या होती है, लेकिन फिर भी हम इसकी पूरी डिटेल्स बताते हैं। मीडिया के हमारा अंदर आता है साउंड, पिक्चर्स, वीडियोस और डॉक्यूमेंट्स। ये सब किसके अंदर आता है? हमारा मीडिया के अंदर आता आता है कि नहीं आता? Sorry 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 हमारा वीडियोस के बाद मूवीज, फिर उसके बाद क्या आएगा, एनिमेशंस। ये सारी चीज किसके अंदर आती हैं भाई, मीडिया के अंदर आती हैं। क्योंकि मैं बताऊं आपको, डॉक्यूमेंट भी होता है इसमें, लिंक, तो ये सारी चीज किसके अंदर आती है भाई, किसके अंदर आती है, सारी चीज HYPERMEDIA के अंदर आती है। क्योंकि HYPERMEDIA मतलब क्या होता है कि जो भी हमारे मल्टीमीडिया संबंधित हो वो सब कुछ इसमें शो करे। मीन्स क्या हुआ कि जब हम लोग सर्च करेंगे कोई भी पिक्चर का नाम, कोई भी वीडियो का नाम, तो उसमें कुछ टेक्स्ट भी आएंगे, कुछ पिक्चर्स भी आएंगे और कुछ वीडियोस ऑडियोज भी आने की संभावना रहती है। That contain the more just is called hypermedia. जब आप लोग कोई भी एक लिंक डालते हो और इन जैसे सारे उपकरण प्रोवाइड करते हैं तो उनको हम लोग HYPERMEDIA का नाम देते हैं। क्या देते हैं, HYPERMEDIA का नाम देते हैं। मतलब ध्यान समझ लीजिए कि HYPERTEXT में हम लोग सर्च करते हैं तो HYPERTEXT आता है। कभी कभी आपने सुना होगा H T T P. H T T P का फुल फॉर्म क्या होता है, HYPERTEXT ट्रांसफर प्रोटोकॉल। अब ये क्या होता है, एक प्रकार का प्रोटोकॉल होता है जो कि सेट ऑफ रूल्स होते हैं, इस तरीके से हम लोग क्लियर करते हैं दोस्तों। तो ये हमारा होता है HYPERTEXT और ये होता है HYPERMEDIA. दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो आप लोग एक बार लाइक से सब्सक्राइब जरूर करेंगे और हाँ, अपना सुझाव देना बिल्कुल नहीं भूलेंगे आप लोग, क्योंकि हम आपके सुझाव का वेट करते हैं। और आप लोग कमेंट दीजिए, कमेंट देने के बाद हम उसमें आप लोगों का रिप्लाई देंगे। दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।